हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल समृद्धि टेक्निकल में आपका हृदय से स्वागत है। दोस्तों आज हम चीजल के कॉन्सेप्ट देखेंगे कि चीजल का यूज करते समय हम किस प्रकार से सही पोजीशन में पकड़े, कैसे काम करें, क्लियरेंस एंगल कौन सा होता है, रैक एंगल कौन सा होता है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन क्या होता है, इस प्रकार से इसके सभी बिंदुओं पर बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं एंगल ऑफ इंक्लिनेशन क्या है। दोस्तों देखिए, चिपिंग करते समय चीजल को किस प्रकार से पकड़े, यही एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है, ये झुकाव कोण है। और इसे पकड़ने के साथ साथ हमें दो चीज़ ध्यान रखना पड़ता है कि क्लियरेंस एंगल कितना दे और रैक एंगल कितना दे। दोस्तों आमतौर पर इसे समझने के लिए इस चित्र को देखते हैं। देखिए मैंने एक चीजल बनाया है और इस चीजल को 60 डिग्री में रखा है, क्योंकि आमतौर पर चीजल का एंगल 60 डिग्री होता है। तो जब चीजल को जॉब के सरफेस के ऊपर पकड़ेंगे तो उसके परपेंडिकुलर या लंबवत में हम देखेंगे कि चीजल के एंगल जो है वो 60 डिग्री है, यहाँ से यहाँ तक के 60 डिग्री चीजल का एंगल है। ये मान लीजिए ये चीजल का एंगल हो गया, तो ये एंगल कहाँ से, यहाँ से लेकर ये 60 डिग्री हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये ऊपर जो बचता है दोस्तों यहाँ से लेकर यहाँ तक के, ये रैक एंगल होता है, और नीचे जो बचता है ये सरफेस के साथ यहाँ पे, उसको बोलते हैं क्लियरेंस एंगल। तो हमने क्या देखा, एक देखा रैक एंगल जो कि कार्यकारी सतह के लंबवत और सरफेस के जो चीजल के टॉप सरफेस है उसके ऊपर ये रैक एंगल है, और नीचे क्लियरेंस एंगल है। ये दो चीज़ हमने देखा। दोस्तों क्वेश्चन ये बनता है कि रैक एंगल कितने डिग्री होता है, तो दोस्तों आमतौर पर ये 20 डिग्री होता है, ये 20 डिग्री होता है आमतौर पर, और नीचे वाला जो होता है ये 10 डिग्री। ठीक है, और चीजल का एंगल कितना है, 60, तो 60 और 10 70 और 20 90, तो ये लंबवत जो है 90 डिग्री हो गया। देखिए क्लियरेंस एंगल को कम करने से झुकाव जो है वो कम हो जाता है। मैं आपको एक चीजल के माध्यम से दिखाऊंगा। देखिए ये इस प्रकार से पकड़ा हुआ है, अब ये क्लियरेंस एंगल को कम कर देता है तो ये स्लिप होती है। ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। और यदि रैक कोण को कम कर दे तो क्या होगा, ज़्यादा धंसेगी। तो क्वेश्चन दो बन गया इसमें। एक तो ये कि यदि क्लियरेंस एंगल को कम कर दे तो क्या होगा, तो आप बताओगे कि स्लिप होती है, और रैक कोण को कम कर दे तो क्या होगा, धंसेगी। अब क्वेश्चन आता है यदि रेक कोण को 10 डिग्री कर दिया जाए तो क्लियरेंस एंगल कितना होगा, तो देखिए यहाँ 10 कर दीजिए तो यहाँ कितना होगा, 20 डिग्री। ठीक है, और यहाँ तो 60 डिग्री है ही है। तो दोस्तों इसमें और कितना क्वेश्चन बनता है वो भी एक बार देख लीजिए।
जॉब की ऊपरी सतह और चीजल के निचली सतह के बीच बनने वाले एंगल को क्या कहते हैं? तो आपको बताना है क्लियरेंस एंगल। इसी प्रकार से जॉब की ऊपरी सतह और लंबवत बनने वाले एंगल को रैक कोण कहते हैं। फिर मैंने बताया कि क्लियरेंस बढ़ा देंगे तो क्या होगा और रैक को बढ़ा देंगे तो क्या होगा। इस प्रकार से दोस्तों आपने देखा कि ये चीजल का कुछ खास खास क्वेश्चन है, इसमें चार क्वेश्चन बनता है। इसे आप बिल्कुल भी छोड़िएगा नहीं, आप पूरे अंत तक देखिएगा तभी आप सही चिपिंग कर पाओगे। अब मैं आपको एक टेबल दिखा रहा हूँ कि किस मेटल के लिए झुकाव कोण कितना होना चाहिए। तो दोस्तों आप ध्यान रखिए और इसे देखिए। दोस्तों यहाँ देखिए, हाई कार्बन स्टील का यदि जॉब है तो आपको झुकाव कोण देना है 39.5 डिग्री। यदि कास्ट आयरन का जॉब है तो आपको 37 डिग्री इसका इंक्लिनेशन एंगल देना है, झुकाव कोण करना है। और यदि माइल्ड स्टील हो तो 34.5 डिग्री इसका इंक्लिनेशन एंगल रखना है। और यदि ब्रास है, ठीक है, या ब्रॉन्ज है तो आपको रखना है 32 डिग्री। और यदि कॉपर है तो 29.5 डिग्री, और यदि एल्यूमिनियम है तो आपको रखना है 22 डिग्री। ये इसका झुकाव कोण रखना है। तो दोस्तों मैंने आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को बताया। कैसा लगा ये वीडियो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। स्वीट एंड शॉर्ट ये एक छोटा सा वीडियो था। यदि आपको पसंद आया हो तो एक लाइक और कमेंट्स तो कर ही दीजिए दोस्तों। और यदि आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल में हैं तो सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और यदि आप हमारे चैनल के सभी वीडियो को देखना चाहते हैं तो बेल आइकन के बटन को दबाकर ऑल कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। थैंक यू दोस्तों, आप देखते रहिए हमारे चैनल समृद्धि टेक्निकल।